नमस्कार, India News इन खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। एंटीगा में भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है। मैच के दूसरे दिन का खेल बड़ा ही रोमांचक रहा। ऐसे में बात करते हैं सबसे पहले टीम इंडिया की पहली पारी की। भारत ने दो सौ तीन रनों से आगे खेलना शुरू किया है। दिन का खेल शुरू होते ही दूसरे दिन सबसे पहला झटका ऋषभ पंत के रूप में लगा। पंत शुरुआत से थोड़ा अच्छा दिख रहे थे, लेकिन एक रोज की अंदर हुई आती गेंद को डिफेंस करने के चक्कर में वो इनसाइड एज they बैठे और गेंद सीधा स्लिप में चली गई। इसके बाद टीम इंडिया का स्कोर दो सौ सात रन पर सात विकेट था। ऐसा लग रहा था कि कहीं टीम इंडिया ढाई सौ रनों के अंदर सिमट जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रविंद्र जडेजा और ईशांत शर्मा ने टीम को बखूबी संभाला। एक गेंदबाज के रूप में होने के बावजूद भी ईशांत शर्मा ने कम से कम दस ओवर तक बल्लेबाजी की और जडेजा के साथ आठवें विकेट के लिए पचास रनों की बहुमूल्य साझेदारी निभाई। ऐसे में टीम इंडिया का स्कोर ढाई सौ के पार पहुंचा। इस दौरान रविंद्र जडेजा ने अपने टेस्ट करियर के ग्यारहवें अर्धशतक पूरा किया और भारत का स्कोर दो सौ सतानवे रन तक जा पहुंचा। दो सौ सतानवे रन पर जाने के बाद टीम इंडिया की पारी ऑल आउट हो गई। उसके बाद वेस्टइंडीज़ की टीम अपनी पहली पारी की शुरुआत करने आई। शुरुआत अच्छी रही, दोनों ओपनरों ने पहले विकेट के लिए छत्तीस रन जोड़े, लेकिन मोहम्मद शमी की एक इनस्विंग आती हुई गेंद वेस्टइंडीज ओपनर का डंडा ले उड़ी और वेस्टइंडीज़ को पहला झटका लग गया। इसके बाद नियमित अंतराल पर वेस्टइंडीज़ के विकेट गिरते रहे। कोई ऐसी लंबी साझेदारी टीम की तरफ से देखने को नहीं मिली जो टीम इंडिया के दो सौ सतानवे रनों के लक्ष्य का पीछा कर सके और बढ़त बना सके। बीच में रोस्टन चेस ने अड़तालीस और सिमरन हेटमायर ने पैंतीस रनों की पारी खेली, लेकिन वो भी अपनी टीम को ज़्यादा लंबे स्कोर तक नहीं ले जा सके। और आलम यह रहा कि दिन का खेल समाप्त होने तक वेस्टइंडीज़ ने एक सौ नवासी रन बना लिए और अपने आठ विकेट खो दिए। इन आठ विकेट में जो सबसे अहम रोल निभाया भारतीय तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा ने। ईशांत शर्मा ने अपने टेस्ट करियर में नौवीं बार पांच विकेट लेने का कारनामा कर दिखाया और वेस्टइंडीज टीम की कमर तोड़ दी। ऐसे में टीम इंडिया अभी भी इस मैच में बनी हुई है और सौ रन से अधिक टीम इंडिया के पास बढ़त है। देखना ये होगा कि तीसरे दिन वेस्टइंडीज़ की टीम दो सौ रन का आंकड़ा पार कर पाती है या उससे पहले ऑल आउट हो जाती है, या फिर टीम इंडिया को कितने रनों की बढ़त मिलती है या नहीं, ये तो तीसरे दिन का खेल बताएगा। तीसरे दिन का खेल भारतीय समय अनुसार शाम सात बजे से शुरू हो जाएगा। मैच से जुड़ी जो भी अपडेट आएंगी वो हम आपको देते रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए India News इन खबर और हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब जरूर करें।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।